और सभी की सुनवाई हुई। डिलिमिटेशन कमीशन कमीशन जम्मू कश्मीर में सब जगह पे गया, अंतिम जिले से लेकर पहले जिले तक सब जगह घूमे। कई समुदायों ने, कई समुदायों के प्रतिनिधियों ने इनको आवेदन पत्र दिए थे। पाक ऑक्यूपाई कश्मीर से आए हुए लोगों ने भी दिए थे और कश्मीर घाटी से भागकर जम्मू में शरण लेने वाले लोगों ने और कश्मीर घाटी से भागकर देश भर में फैले हुए कश्मीरियों ने भी आवेदन दिए थे कि हमारा प्रतिनिधित्व का कोई डिलिमिटेशन कमीशन संज्ञान ले। और मुझे आनंद है मान्यवर कि डिलिमिटेशन कमीशन ने इसका संज्ञान लिया। भारत के इलेक्शन कमिश्नर ने विधानसभा में दो सीटें कश्मीरी विस्थापितों के लिए नामांकन की जा सके और एक सीट अनधिकृत ऑक्यूपेशन जो हमारे कश्मीर का हिस्सा पाकिस्तान कर कर बैठा है, वहां से विस्थापित लोगों में से एक व्यक्ति को नॉमिनेट करना पड़े। ये इसका हाथ। अब इसमें क्या है, पहले भी मिलता था ना, पहले नहीं मिलता था। पहले सिर्फ जरूरत लगे तो प्रतिनिधित्व न हो तो महिलाओं को दो सीट दी जाती थी। हमने तीन सीटें और अपॉइंट करने की डिलिमिटेशन कमीशन की जो सिफारिश है उसको बिल में परिवर्तन कर कर कानूनी जामा पहनाकर आज मैं इस महान सदन के सामने उपस्थित हुआ हूं। मान्यवर, इसमें से दो सीटें कश्मीरी विस्थापितों के लिए होगी जो घाटी से विस्थापित हुए हैं और एक सीट पाक ऑक्यूपाई जम्मू कश्मीर के विस्थापित व्यक्तियों के लिए नामित की जाएगी। इसमें से एक महिला होना जरूरी है। इस प्रकार का एक कानूनी सुधार लेकर आज मैं यहाँ पर हुआ है। डिलिमिटेशन कमीशन के इतिहास में पहली बार नौ सीटें शेड्यूल्ड ट्राइब के लिए आरक्षित की गई है और एस टी के लिए नौ सीटें और अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए भी सीटों का आरक्षण की व्यवस्था कराया। नई जो स्कीम बनी है उसमें जम्मू में पहले सैंतीस सीटें थी, सैंतीस सीटें थी, ये भी न्याय का सवाल है। जम्मू में पहले सैंतीस सीटें थी, अब तैंतालीस हुई है, तैंतालीस हुई है। कश्मीर में पहले छियालीस थी, अब सैंतालीस हुई है। और पाक ऑक्यूपाई कश्मीर की चौबीस सीटें, क्योंकि वो हमारा है, हमने रिजर्व रखी है मान्यवर, चौबीस सीटों को रिजर्व। इस तरह से पहले एक सौ सात सीटें जम्मू कश्मीर विधानसभा में थी, अब एक सौ चौदह सीटें हुई है। पहले दो नॉमिनेटेड मेंबर हुआ करते थे, अब पांच नॉमिनेटेड मेंबर मान्यवर इसमें होंगे। जम्मू कश्मीर के कानून के हिसाब से दो महिलाओं को राज्यपाल द्वारा मनोनीत किया जाता है और धारा पंद्रह के अनुसार किया जाता है। और अब इसमें कश्मीरी प्रवासियों में से दो, जिसमें से एक महिला और पाक ऑक्यूपाई कश्मीर से एक नामांकन किया जाएगा। मान्यवर, ये इसलिए संभव हुआ है कि पांच और छह अगस्त को ऐतिहासिक बिल नरेंद्र भाई ने कैबिनेट में पारित किया और इस सदन ने इसको परमिशन दी, इसको मान्यता दी और धारा तीन सौ सत्तर चली गई। इसी का हिस्सा था ये डीलिमिटेशन कमीशन। मान्यवर, सुरक्षा का परिदृश्य मैं इस पर बार में बाद में बात करूंगा। ढेर सारे सदस्यों ने इसकी चिंता भी व्यक्त की है, मैं भी चिंतित हूं, परंतु क्या हुआ है वो बताना ये मेरा फर्ज है, क्योंकि एक और से रिकॉर्ड पर चीजें आ गई है तो मुझे जवाब तो जरूर उसका देना पड़ेगा। और आज जो धारा तीन सौ सत्तर हटने के बाद क्या विकास हुआ, आतंकवाद तो अब भी चल रहा है, कश्मीरियत का कितना नुकसान हुआ, ये सारी चीजों के जवाब मैं बहुत डिटेल मान्यवर दूंगा। और ये दोनों जो संशोधन है वो संशोधन आने वाले दिनों में इतिहास इस सदन के इस प्रयास को और सदन के आशीर्वाद को हर कश्मीरी जो प्रताड़ित है वो याद रखेगा, हर कश्मीरी जो पिछड़ा है वो याद रखेगा कि नरेंद्र मोदी सरकार ने सत्तर सत्तर साल से दर दर की ठोकरें खाने वाले भटकते हुए अपने ही देश के भाइयों बहनों को न्याय दिलाने के लिए उनको दो सीटें का रिजर्वेशन दिया और अपना देश छोड़कर पाक ऑक्यूपाई कश्मीर से यहाँ शरणार्थी बने हुए लोगों को रिजर्वेशन दिया और जो डिप्राइव थे उनको कमजोर लोग ऐसे अपमानित करने वाले शब्द की जगह पिछड़ा वर्ग का संवैधानिक शब्द इनके लिए रखकर आज ये बिल लगभग लगभग आए। इन्होंने क्या कहा, कई सदस्यों ने पूछा कि क्या हुआ है इनके लिए, विस्थापितों के लिए क्या हुआ है, रिजर्वेशन देने से क्या होगा? रिजर्वेशन देने से उनकी आवाज कश्मीर की विधानसभा में गूंजेगी और फिर कोई ऐसी स्थिति करना जाएगा तो नहीं रोक रोकेंगे उसे, क्योंकि उनकी आवाज वहां होगी। मान्यवर, इसके अलावे पांच हजार छह सौ पचहत्तर कश्मीरी विस्थापित परिवार आज रोजगार पैकेज का फायदा उठा रहे हैं। ऐसे कर्मचारियों के लिए छह हजार फ्लैट बनाने का प्रोजेक्ट था जो नहीं समाप्त हुआ, चौदह से शुरू हुआ, मगर अब राष्ट्रपति शासन डालने के बाद लगभग लगभग आठ सौ अस्सी फ्लैट्स बन गए हैं और उनको हैंडओवर करने की प्रक्रिया चालू है। इनकी ऑनलाइन शिकायत लेकर इसके निवारण का पोर्टल भी मान्यवर शुरू कर दिया गया है। और एक बहुत महत्वपूर्ण कानून, जो लोग कहते हैं, मैं कश्मीर के जो सांसद बैठे हैं उनको विशेष रूप से कहना चाहता हूं, क्या हुआ क्या हुआ जो कहते हैं इनको बताना चाहता हूं। मान्यवर, जब आतंकवाद चालू हुआ, निशाना बनाकर सबको भगाना शुरू हुआ, घड़ियाली आंसू बहाने वाले तो मैंने बहुत देखे, शब्दों से अच्छे तरीके से सांत्वना देने वाले मैंने बहुत नेता देखे हैं, मगर नरेंद्र मोदी एकमात्र व्यक्ति ऐसा है जिन्होंने इनके आंसू साच अर्थ में पोंछने का काम किया। मान्यवर, उनकी पीड़ा का हम कल्पना नहीं कर सकते, जो करोड़ों रुपए का प्रॉपर्टी वहां छोड़कर जान बचाने के लिए कहीं बेंगलुरु, कहीं अहमदाबाद, कहीं दिल्ली, कहीं जम्मू में जाकर कैंप में रहे हैं, अपने स्तर से बहुत नीचे जीवन जी रहे हैं। इनकी पीड़ा की कल्पना हम नहीं कर सकते बाकी के देश के हिस्से में रहकर। मगर जब वहां से भागा भागे वो, करोड़ों रुपए की संपत्ति किसी ने कब्जा ली। कब्जा लेने के बाद कहा कि अब तुझे कुछ नहीं मिलेगा, मैं जो देता हूं वो ले लो। औने पौने दाम में करोड़ों रुपए की संपत्ति एक प्रकार से छीन ली गई और प्रशासन चुपचाप बैठा रहा, चुपचाप बैठा रहा, कोई कदम नहीं उठाए। और मान्यवर, हमने इसका रास्ता ढूंढा, नया कानून बनाया और वो रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से उनको वापस देने का काम भारतीय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार। ये पूछते हैं क्या हुआ, क्या हुआ था वो भी बताया और अब क्या हुआ वो भी बताया। और बहुत बोले हो, धैर्य रखना सुनने का, आज जरा धैर्य रखकर सुनना। और मेरा निवेदन है, जितने बैठे कम ही बैठे हैं, चले ना जाए। मान्यवर, अधिवास प्रमाण पत्र लगभग एक पॉइंट छह लाख लोगों को अधिवास प्रमाण पत्र देने का काम ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने। नरेंद्र मोदी जी के प्रधानमंत्री बनने के बाद प्रति व्यक्ति बत्तीस सौ पचास रुपया और अधिकतम सीमा परिवार में तेरह हजार रुपया कैश डोल दिया जाता है इन लोगों को। प्रति व्यक्ति नौ किलो चावल, दो किलो आटा और एक किलो मासिक चीनी देने का काम हमारी सरकार करती है मान्यवर। और पाक ऑक्यूपाई कश्मीर से जो लोग आए थे उनको एक मुश्त साढ़े पांच लाख रुपया एक साथ देने का काम ये नरेंद्र मोदी सरकार। जो लोग कहते थे कि क्या हुआ, आप तो मूल से ही कटे हो साहब, मूल के साथ संपर्क ही नहीं, कैसे मालूम पड़ेगा बदलाव क्या हुआ है। इंग्लैंड में वैकेशन कर कर जम्मू कश्मीर के बदलाव का अनुभव नहीं कर सकते हो। मान्यवर, हमने
नहीं नहीं दादा बैठो, दादा बैठो।
आपको नहीं कह रहा हूं दादा, बैठ जाइए, आप कहां कश्मीरी हो? मान्यवर, एक बैकवर्ड क्लास कमीशन बनाया गया, बहुत सहभागिता का अप्रोच बैकवर्ड क्लास कमीशन ने लिया। हितधारकों के साथ कई दौर का बैठक के किया। एक सौ अट्ठानवे प्रतिनिधिमंडल और सोलह हजार लोगों को की सुनवाई हुई। सात सौ पचास दिन ये प्रक्रिया चली। सभी बीस डिस्ट्रिक्ट में जाकर ये सुनवाई की गई और लगभग लगभग छब्बीस हजार से ज्यादा पोस्ट में मिली हुई लिखित अर्जियों को भी संज्ञान में ले लिया गया और जम्मू कश्मीर आरक्षण अधिनियम इसके अंदर सुधार करने का अभी जो आया है उसमें से एक मूल तत्व, बाकी के दो बिल तो S T department, schedule tribe department और पिछड़ा वर्ग डिपार्टमेंट लेकर आएंगे, मगर अभी एक तत्वतः फेरफार किया है, बदलाव किया है। जो मसूदी साहब कहते थे कि पहले भी था, हाँ था, पहले था, परंतु कमजोर वर्ग कर कमजोर वर्गों के लिए था। इसकी जगह संवैधानिक नाम अन्य पिछड़ा वर्ग देकर उनका सम्मान करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने। यहां कांग्रेस के ढेर सारे मित्र backward class backward class backward class करते हैं। कुछ नेता होते हैं जिनको हाथ में कुछ लिखकर पकड़ा लो तो छह महीने नया कागज ना आए तब वही बोलते रहे, वही बोलते रहे, backward classes backward classes backward classes backward classes. भाई पहले आपका इतिहास तो देखो। मान्यवर, मैं ऐतिहासिक सत्य के साथ इस सदन के अंदर स्टेटमेंट करने में झिझक नहीं रहा हूं कि बैकवर्ड क्लास का सबसे बड़ा विरोध और बैकवर्ड क्लास को रोकने का काम कोई एक पार्टी ने किया है तो कांग्रेस पार्टी ने किया। मान्यवर, आज मैं पूछना चाहता हूं सदन के, पवित्र सदन के अंदर खड़े रहकर, पिछड़ा वर्ग आयोग को सत्तर साल से संवैधानिक मान्यता नहीं दी जाती थी, क्यों नहीं दी जाती थी? क्यों उनको ये सम्मान नहीं मिलता था? जबकि संविधान का मैंडेट था, मगर नहीं दिया गया। नरेंद्र मोदी जी ने इसको संवैधानिक मान्यता देने का। मैं आज पूछना चाहता हूं इस सदन के अंदर जो आम सभाओं में backward class backward class backward class कर कर घूमते हैं, मैं फिर से कहता हूं, उनको मालूम नहीं है इनकी पार्टी ने क्या किया है। किसने काका साहेब कालेलकर कमीशन का रिपोर्ट रोक कर रखा, वो जवाब होना चाहिए, देश की जनता को मालूम पड़ना चाहिए। मंडल कमीशन के रिपोर्ट तक जब तक वो सत्ता के बाहर नहीं गए नहीं गए तब तक लागू नहीं हुआ, और बाद में लागू हुआ भी तो विपक्ष के नेता ये नाते स्वर्गीय राजीव गांधी ने इसका विरोध किया, मान्यवर विरोध किया। और आज वो बैकवर्ड क्लास की बात कर रहे हैं मान्यवर, वो लोग बैकवर्ड क्लास की बात कर रहे हैं। कभी भी सेंट्रल एडमिशन स्कीम के अंदर बैकवर्ड क्लास को रिजर्वेशन देने का काम कांग्रेस पार्टी ने कभी भी नहीं किया। केवल और केवल नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी ने किया। सैनिक स्कूलों में भी दिया जाता है, नीट के अंदर भी दिया जाता है और सेंट्रल स्कूल्स के अंदर भी पिछड़ा वर्ग के बच्चों को सम्मान के साथ पढ़ने की व्यवस्था ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने की। मान्यवर मान्यवर अब आप इनको बिठा दीजिए। मान्यवर।